Hello dear students of class third. बच्चों, हमारा जो लेसन नंबर थर्ड था क्लास थर्ड का, वो हमने कंप्लीट कर दिया था। आज हम स्टार्ट करेंगे lesson number fourth, housing and clothing. Housing and clothing, आप सब housing और clothing से इंट्रोड्यूस हो, आप सभी घरों में रहते हो और आप सब कपड़े भी पहनते हो। तो इस चैप्टर में हम क्या करेंगे, इस लेसन से, इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे घर कैसे कैसे होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं और हम कौन-कौन से कपड़े किस किस सीज़न में पहनते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। In the olden days man led a nomadic life and took shelter in caves and under trees. In olden days, in olden days मतलब पुराने समय में, man led a nomadic life, जो मनुष्य था नोमेडिक लाइफ मतलब घुमक्कड़ जीवन, मनुष्य जीता था घुमक्कड़ जीवन, and took shelter in caves and under tree, और उसे जहाँ पर भी रात हो जाती थी, जहाँ पर भी वो थक जाता था, तो वह क्या करता था, अपने लिए उसी जगह पर अपना शेल्टर घर बना लेता था। वो चलते चलते जहाँ पर थक गया, उसे रास्ते में जहाँ पर भी क्या मिलेगा, कोई पेड़ मिलता था उसी के नीचे सो जाता था, उसे गुफा मिलती थी तो वहीं पर सो जाता था। यानी कि वो पहले उसकी लाइफ कैसी थी, नोमेडिक, नोमेडिक मतलब घुमक्कड़, वो चलता रहता था, उसका कोई फिक्स होम नहीं होता था, ठीक है। But with the discovery of tools, जैसे जैसे क्या हुई, लेकिन जैसे जैसे डिस्कवरी मतलब खोज हुई, टूल्स मतलब औजारों की, एंड मेटल्स, और साथ ही साथ उसने क्या किया, मेटल को भी ढूंढ लिया, यानी कि धातुओं की भी खोज की। ही लर्न, उसने सीखा, to make house using materials like stones, hay, wood etcetera, ठीक है। जैसे जैसे उसने क्या किया, और टूल्स की, औजारों की और धातुओं की खोज की, उसने बनाना सीखा अपने लिए घर किन किन चीज़ों से, पत्थरों से, हे मतलब घास फूस से, और वुड मतलब लकड़ी से। Modern man has learn to build different types of houses which are safe and comfortable. आज का जो मनुष्य है उसने भी सीख लिया है बहुत सारे प्रकार के घर बनाना। पहले का जो अर्ली मैन था वो तो सिर्फ क्या करता था, घास फूस की झोपड़ियों में रहकर रहता था, लेकिन आज का जो आधुनिक मानव है आपने देखा होगा कि वो क्या बनाता है, अपने लिए बहुत सारे अलग अलग प्रकार के बहुत सुंदर और अच्छे और आरामदायक घर बनाता है। Also with the time he stopped the use of leaves and skin of animals for his protection from heat, cold and rain. ठीक है। ऑल्सो विद the time, जैसे जैसे समय निकलता गया, ही स्टॉप्ड, उसने रोक दिया, the use of leaves, उसने किसको यूज करना रोक लिया, स्टॉप कर दिया, पेड़ की पत्तियों को, जानवरों की खालों को पहनना। ठीक है, पहले वो क्या करता था, सर्दी, धूप और बारिश से बचने के लिए पेड़ की पत्तियों का, जानवर की खाल का यूज़ करता था, लेकिन अब वो क्या हो गया, मॉडर्न हो चुका है, अब वो इसका यूज़ नहीं करता है।
He learned to make use of cloth made of fibers obtained from plants or fur and hair of some animals. He learned, उसने सीख लिया है, अब क्या कर लिया है? मेक यूज ऑफ क्लॉथ, उसने कपड़े का यूज सीख लिया, कपड़ा बनाना सीख लिया। और वो कपड़ा किस चीज़ से बनाता है? फाइबर से, रेशों से बनाता है, जो उसे ऑब्टेन मतलब प्राप्त होते हैं किससे? पेड़ पौधों से, जानवरों के बालों से और जानवरों के फर से। ठीक है बच्चों, तो आज का जो मैन है वो क्या है? बहुत मॉडर्न है। उसने घर बनाना सीखा और उसने क्या किया? उसने अपने लिए कपड़े बनाने सीखे। Different types of houses, different types of houses means अलग-अलग प्रकार के घर या घरों के अलग-अलग प्रकार। The design of the design of a house depend on the place where it is built depending on the different places like a hilly areas, coastal areas, plains etcetera. We have five types of houses. The design of house depend on the place where it is built. जो घरों के डिज़ाइन होते हैं, आकार होते हैं, वह डिपेंड करते हैं, डिपेंड मतलब निर्भर करना, on the place where it is built. वह किस चीज़ पर निर्भर करते हैं? वह निर्भर करते हैं कि वह किन स्थानों पर बनाए जाते हैं। जिन स्थानों पर यह घर बनाए जाते हैं वह घर उसी प्रकार के होते हैं। ठीक है, कुछ घर आपको पता है कुछ कोस्टल एरियाज में तो कुछ हिली एरियाज में होते हैं, कुछ प्लेन्स एरियाज में होते हैं, तो वो अलग-अलग प्रकार के होते हैं। We have five types of houses. हमारे पास इस चैप्टर में कितने हाउस दिए हैं? पांच प्रकार के घर दिए गए। सबसे पहला आपका आता है कच्चा हाउस। सबसे पहले कौन सा आता है? कच्चा हाउस या कच्चे घर। कच्चा house are found in villages. जो कच्चे घर होते हैं, फाउंड मतलब मिलते हैं, इन विलेजेस, विलेजेस मतलब गांव में। बेसिकली these are huts. यह क्या होती हैं? प्रायः यह झोपड़ियां होती हैं, मेड ऑफ मड, जो बनाई जाती हैं किससे? मिट्टी से, combined with material such as a straw, sticks and even cattle dung. जो कच्चा हाउस होते हैं ये कहाँ मिलते हैं? गांव में मिलते हैं। प्रायः यह जो घर होते हैं यह क्या होते हैं? मिट्टी से बनाए जाते हैं और मिट्टी के साथ और इन्हें बनाने के लिए क्या मिलाया जाता है? स्ट्रॉ, घास फूस मिलाई जाती है। ठीक है, लकड़ी के सॉफ्ट जो क्या होते हैं, पेड़ पौधों के सॉफ्ट तने होते हैं, वो स्टिक्स मिलाई जाती है एंड गाय या भैंस का गोबर मिलाकर इन घरों को बनाया जाता है। These are very weak. यह घर क्या होते हैं? बहुत कच्चे होते हैं। But mud helps to increase the strength of these house. लेकिन जब इनके साथ क्या लगाया जाता है? मड, गीली मिट्टी लगा, मिट्टी लगाई जाती है या गाय का गोबर का लेप इन पर किया जाता है, तो इन घर की जो क्या होती है, ताकत होती है, वो थोड़ा बढ़ जाती है। इससे थोड़ा पक्के हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा पक्के तो नहीं होते लेकिन थोड़ा पक्के हो जाते हैं। नेक्स्ट आपका आता है पक्का हाउस, पक्के घर। Pucca house are made of bricks, cement and steel. जो पक्का हाउस होते हैं वह ईंट, सीमेंट और स्टील से बनाए जाते हैं।
These are very strong, यह बहुत पक्के होते हैं। House are found in many places, और यह घर बहुत सारी जगहों पर आपने देखे होंगे। In plains the bricks house do not have sloping roofs. जब आपने प्लेन मैदानी इलाके देखे होंगे, प्लेन इलाके देखे होंगे, वहाँ पर जो घरों की छत होती है, पक्के घरों की छत, वो ढलानदार नहीं होती है, स्लोप वाली नहीं होती हैं। But in the hilly areas, लेकिन पहाड़ी क्षेत्रों में these house have sloping roofs, इन घरों की क्या होती है, ढलान वाली छतें होती हैं। For the snow to fall off easily, क्यों पहाड़ों में घरों की छत, पक्के घरों की छत ढलान वाली बनाई जाती है? क्योंकि आपको पता है पहाड़ों में क्या गिरता है, बर्फ़ गिरता है। अगर उनकी छतें सीधी बनाई जाएंगी तो क्या हो जाएगा, उन छतों पर क्या होगी, बर्फ़ जमा हो जाएगी और बर्फ़ से क्या होगा, पूरा पानी अंदर टपक जाएगा। तो इसलिए इनकी छतें क्या होती है, ढलानदार स्लोपिंग बनाई जाती हैं। थर्ड टाइप ऑफ हाउस है stilt house. Stilt houses are made of wood and are found in the areas which receive heavy rainfall. Stilt house जो होता है वो किससे बनते हैं, मेड ऑफ वुड, लकड़ियों से बनाए जाते हैं। And are found in areas, और ऐसे इलाकों पर मिलते हैं जहाँ क्या होता है, विच रिसीव हैवी रेनफॉल, जो इलाका जिन जगहों पर क्या होती है, बहुत ज़्यादा बारिश होती है। हैवी रेनफॉल मतलब अत्यधिक बारिश का होना। This type of house is raised above with stilt made of bamboo. इन घरों को क्या किया जाता है, जमीन से रेज्ड अबव मतलब उठाया जाता है थोड़ा ऊपर। मेड ऑफ बैम्बो किससे उठाया जाता है, बैम्बो की लकड़ियों की मदद से इन्हें थोड़ा ऊपर जमीन से उठा दिया जाता है। Stilt help to protect the house from higher water level. इनको स्टिल्ट इसलिए किया जाता है क्योंकि क्या होता है, आपको पता है जिन जगहों पर हैवी रेन होगी वहाँ पर क्या होगा, पानी ज़मीन पर बहुत ज़्यादा भर जाएगा। अगर हम ज़मीन के लेवल पे ही वो घर बनाते हैं तो क्या होगा, पानी ज़्यादा भरने के कारण बरसात में पानी सारा हमारे घरों के अंदर आ जाएगा। तो ऐसी जगहों पर घर क्या होते हैं, ज़मीन से ऊपर बनाए जाते हैं। अगर पानी बहुत ऊपर तक भी भरेगा तो हमारे घरों तक नहीं पहुँचता है। This type of house is found in the coastal area. ऐसे जो आपके घर होते हैं कहाँ पाए जाते हैं, कोस्टल एरिया, समुद्र या नदियों के किनारे पाए जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, पानी ज़्यादा बढ़ने के कारण सब पानी कहाँ जाता है, वहाँ आ जाता है जहाँ पर लोग अपने घर बनाते हैं। नेक्स्ट आपका आता है house boats. House boats are houses that are built on boat. House boat वह घर होते हैं जिन्हें कहाँ बनाया जाता है, नाव के ऊपर बनाया जाता है। These are made of wood and are light in weight. यह घर लकड़ी से बनाए जाते हैं और बहुत हल्के होते हैं। People who live near the river और lakes use house boat house boats to sleep and cook in it. वह लोग जो नदियों के नज़दीक रहते हैं और या लेक के झीलों के नज़दीक रहते हैं, वह लोग हाउस बोट का यूज़ करते हैं। यह लोग क्या करते हैं, इन्हीं घरों के अंदर सोते भी हैं और खाना भी अपने लिए हाउस बोट में ही बनाते हैं। ये आपके ज़्यादातर जो आपने देखे होंगे हाउस बोट जो हमारे इंडिया में होते हैं वो आपके कहाँ मिलते हैं, कश्मीर में बहुत सारे हाउस बोट मिलते हैं। डल लेक पर जो घर बनाए जाते हैं वो हाउस बोट ही होते हैं। नेक्स्ट जो आपका फिफ्थ नंबर का हाउस होता है उसे कहा जाता है igloos. Igloos are made of small blocks of snow.
इग्लू जो घर होते हैं वो क्या बनाए जाते हैं? छोटे छोटे बर्फ़ के टुकड़ों को मिलाकर बनाए जाते हैं। It is the dome shaped house which in found in the areas with extreme cold and heavy snow. ठीक है, यह डोम शेप होते हैं। डोम शेप मतलब ऊपर से कुछ गोल आकार के घर होते हैं और वो ये घर आपके कहाँ मिलते हैं? जहाँ पर अत्यधिक ठंड होती है या जहाँ पर पूरे साल भर सिर्फ बर्फ़ ही बर्फ़ होती है। These house protect the people from cold by raising the temperature inside. अब आप सोचोगे कि बर्फ़ में के जो घर बनेंगे वहाँ पर लोगों को ठंड क्यों नहीं लगे, तो वहाँ पर कुछ ऐसी व्यवस्था की जाती है घरों के अंदर जिससे कि घर के अंदर का टेम्परेचर क्या हो जाता है, बाहर के टेम्परेचर से कुछ ज़्यादा होता है। अब आपने हाउसेस तो पढ़ लिए, लेकिन अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि घर बनाने के लिए क्या-क्या मटेरियल हमको चाहिए होता है। तो you now materials used for the building a house. House are usually built from materials that are easily available and cheap. ठीक है, घर बनाने के लिए हम ऐसी सामान का यूज़ करते हैं जो हमें क्या हो जाए, ईजिली अवेलेबल, आसानी से मिल जाते हैं और जो चीप होते हैं थोड़ा सस्ते भी होते हैं। Houses in the city are built with bricks, cements, iron and stone. जो शहरों के घर होते हैं वो ईंट, सीमेंट, लोहे की रॉड और पत्थरों से बनाए जाते हैं। These house are very strong and last many years. यह घर बहुत पक्के होते हैं, कई सालों तक चलते हैं। इन घरों में कई सालों तक टूट फूट नहीं होती है। These are called brick house और पक्का हाउस। इन घरों को क्या कहा जाता है? ईंटों के घर या पक्के मकान कहा जाता है। However in the village most of the people can not afford such building materials. गांव के लोग जो होते हैं वो क्या नहीं कर पाते, इस प्रकार का बिल्डिंग मटेरियल अफोर्ड नहीं कर पाते, ना ही उन्हें आसानी से मटेरियल मिलता है। So they make use of mud, hay, bamboo, straw and stones. ठीक है, तो ये लोग क्या करते हैं, अपना घर बनाने के लिए घास फूस, मिट्टी, बैम्बो का यूज़ करते हैं, स्ट्रॉ और पत्थरों का यूज़ करते हैं। These are not very strong, यह बहुत ज़्यादा पक्का तो नहीं होता है, ताकतवर तो नहीं होता है। And are known as mud house और कच्चा हाउस। इसलिए इन घरों को क्या कहा जाता है, मिट्टी के घर या कच्चे मकान कहा जाता है। In cold areas where snow is and easily available materials the house made of snow blocks and built, ठीक है, एंड ब्लॉक्स आर बिल्ट. ठीक है, जब जिन जगहों पर क्या होती है, चारों तरफ सिर्फ बर्फ़ ही बर्फ़ रहती है और पूरे साल सिर्फ बर्फ़ ही बर्फ़ से ये जगहें ढकी होती हैं, तो इन जगहों पर क्या होता है, घर जो बनाया जाता है वो बर्फ़ के छोटे-छोटे टुकड़ों को मिलाकर बनाया जाता है। ठीक है, तो बच्चों हमने इस चैप्टर में पढ़ा हाउस, कितने प्रकार के हाउस होते हैं, हाउस किन किन चीज़ों से मिलकर बनाए जाते हैं। तो I hope आप भी क्या करोगे, घर में इस चैप्टर को रीड करोगे जितना मैंने आपको पढ़ाया है। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। आप इस वीडियो को क्या करोगे, जैसे आपको इसका लिंक भेजा जाएगा आप इस वीडियो को वॉच करोगे। तब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए। Okay and bye bye.